आज मैं आपको बताऊंगी कि जो न्यू बॉर्न से लेके थ्री मंथ्स तक की एज के बच्चे हैं, जब उनमें टीयर प्रोड्यूस नहीं होता, जो बच्चे बहुत छोटे होते हैं उनमें आंसू नहीं बनता, उनकी आईज़ में आंसू बनने की क्षमता नहीं होती, तो अगर उनकी आंख में कुछ भी फंस जाता है, कोई फॉरेन ऑब्जेक्ट अगर आपको दिखाई देता है, जैसे कि हम बात करेंगे आई लैश का, जैसे पलक का जो बाल होता है, जो हमारी आई लैशेज़ होती हैं, अगर वो बेबी की आईज़ में ट्रैप्ड हो जाएं तो फिर आप उसको कैसे निकालोगे? क्योंकि छोटा बच्चा है, उसकी आंख में आंसू भी नहीं आएगा कि वो बार बार ब्लिंक करे, आंसू आ जाए और वो निकल जाए, ऐसा नहीं होता।
कुछ पेरेंट्स
में भी नोटिस भी नहीं करते होंगे कि उनकी बेबी की आईज़ में आई लैशेज़ फंसी हुई हैं। लेकिन मैंने अपनी बेबी की आईज़ को बहुत अच्छे से देखा तो मुझे कई बार, मे बी तीन चार बार मैंने देखा कि उसकी आंख में उसकी आई लैश स्टक हो गई है। तो फिर जब हम डॉक्टर के पास गए तो हमने पूछा कि इसकी आई लैश में जो इसकी आई लैश है वो उसमें आईज़ में स्टक हो गई है, तो उसको कैसे निकालना है। लेकिन उस दिन क्या हुआ कि हमारी बेबी सो रही थी, तो डॉक्टर ने बोला अब सो रही है, मैं कैसे निकालूं। तो उसने हमें एक ट्रिक बताई, वही ट्रिक मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। लेकिन उस ट्रिक के बदले आपको मेरा चैनल लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। तो स्टार्ट कर लेते हैं। आपको क्या करना है कि ये डॉल है, क्योंकि मेरा बेबी को अभी आई में स्टक नहीं है हेयर, तो उस पर मैं नहीं दिखाऊंगी। ये डोल है, इस पर मैं आपको दिखाती हूँ डॉल पे कि कैसे आपको अगर उसकी आई लैश में हेयर स्टक है कैसे निकालना है। सबसे पहले आपको अपने हाथों को बहुत अच्छे से सोप से वॉश करना है, उसके बाद एक बहुत साफ टाल से उनको ड्राई करना है। उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप लोगे नॉर्मल सैलाइन, ये आपको किसी भी केमिस्ट में मिल जाएगा। नॉर्मल सैलाइन की बॉटल आपको मंगानी है। इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिख दूंगी कि क्या बोलते हैं इसको, ये आपको मंगाना है। साथ में आपको स्टराइल कॉटन चाहिए, बहुत साफ कॉटन आपको लेनी है। अब आपको क्या करना है कि कॉटन को दिखाती हूँ मैं कि हमने कॉटन ले ली, इसको हमें नॉर्मल सैलाइन से, ये कॉटन लेने के बाद इसको नॉर्मल सैलाइन से अच्छे से वेट करना है। इतना वेट करना है कि इसमें से पानी टपकने लगे। ये आप देख रहे हो कि इसमें से पानी टपक रहा है। उसके बाद आपको अपने बेबी को होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद जब उसकी आईज़ खुली हो या जब वो सो रही है तो आप उसको ऐसे आईज़ को ओपन करके भी डाल सकते हो। मैंने जब अपनी बेबी की क्लीन की थी तो हम उसका डायपर चेंज कर देते वो डायपर चेंज कराते हुए बहुत प्लेफुल मूड में होती है, तो खेल रही थी उस टाइम, तो मैंने उसकी आईज़ में ऐसे इसको पानी को ऐसे टपकाया एक फ़्लो के साथ और फिर उसको ऐसे थोड़ा सा टिल्ट कर दिया। ऐसे ही सेम मैंने दूसरे वाली आई में भी किया, ऐसे टपकाया और फिर टिल्ट कर दिया। तो क्या होता है कि पानी के साथ जो वाटर हमने उसकी आईज़ में डाला उसके साथ वो जो हेयर है वो भी बाहर निकल गया। तो बहुत सिंपल सा ट्रिक है, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको एक कॉटन चाहिए, स्टराइल कॉटन चाहिए, एक नॉर्मल सलाइन चाहिए, आपके हैंड्स बहुत क्लीन होने चाहिए। उसके बाद आपको आईज़ में पानी डालना है और बेबी को टिल्ट कर देना है फ्लो के साथ। तो ये सिंपल सा ट्रिक था कि बेबी की आईज़ को हमें कैसे क्लीन करना है।
अब दूसरा क्या होता है कि अगर आपकी बेबी की आईज़ में स्टिकी मटेरियल आता है तो उसके लिए आपको कैसे क्लीन करना है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। मेरे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। Thank you.